सर आप डॉक्टर प्रगाजी जैन मेरा आप से एक सवाल है रामचरीद मानस में लेक आता है मोह सकल व्यादिन कर मूला तांसे उगजत बहुवी दिसुला कि ये मोह जो है ये सबी बीमारियों का मूल है और मोह ग्रस्त व्यक्ति सदा दुखी रता है और इस मोह में सारा सुनसारूल जो हुआ है और मैंने ये सम असुस किया है कि साथ डॉक्टर इमोशनल कम होते हैं तो इस पर आपका क्या विचार है मोह से कैसे निजात पाए सबसे पहली बात तो ये कि डॉक्टर इमोशनल नहीं होते है ये बिल्कुल गलत इंप्रेशन है हमें अपनी दिन चरिया में हमेशा ही इस तरीके की चीजों का सामना करना पड़ता है तो हम अपनी भावनाओं पर अन्खुश रखते हैं और सब के सामने अपनी भावनाओं को प्रकट नहीं करते हैं और रही बात महा की और कहीं इसमें थोड़ा सा मुझे लगता कंफ्यूजन है कि महा और तृष्णा का जो फरके वह आप समझ नहीं पा रहे है महा बुरी चीज नहीं हो सकती है महा आपको अपने पुत्र से हो सकता है अपने परीजनों से हो सकता है अपने काम से हो सकता है, महां बुरा नहीं होता है, महां आपको काम को प्रेजित करने के लिए भी हो सकता है जो डुखी करने वाली चीज़ होती हो जी तरशना, यानि कि आपके बोट ज्यादा इच्छा है और बहुत ज्यादा अपेख्षा है, आप किसी से रखते है, वो आपको ज्यादा दुखी करता है, तो आप दिले दिले जीवन में अपनी इच्छाओं को कम करने कोशिश करें तो आपको जीवन में दुख कम होगा वो मुझे लगता है कि राम चरित मानस में जो उल्लेक किया गया है उसका कहीं कुछ गलत मिसे इंटरप्रेशन किया गया है Thank you, sir